नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका good morning India की खबरों में। और आज इंटरनेशनल योगा दिवस है, तो उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे और योग करके अपने आप को और ज़्यादा स्वस्थ बनाएंगे। इसी के साथ शुरुआत करेंगे खबरों की। आज दुनिया भर में सातवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को संबोधित किया। उन्होंने देश को योग से सहयोग तक का मंत्र दिया है। उन्होंने कहा कि आज जब पूरा विश्व कोरोना का मुकाबला कर रहा है तो योग उम्मीद की किरण बना हुआ है। दो साल से विश्व के बड़े देशों में भले ही कोई बड़ा सार्वजनिक कार्यक्रम नहीं हुआ हो, लेकिन योग के प्रति उत्साह कम नहीं हुआ है। इस बार भी थीम योगा फॉर वेलनेस ने लोगों में योग के प्रति लगाव को और ज्यादा बढ़ाया है। साथ ही उन्होंने कहा कि हमारे ऋषि मुनियों ने कहा था कि सुख दुख में समान भाव रहे। उन्होंने संयम को योग का पैरामीटर बनाया था। आज जब पूरा विश्व कोरोना महामारी का मुकाबला कर रहा है तो योग उम्मीद की एक किरण बना हुआ है। आज वैश्विक महामारी ने इसे साबित करके दिखाया है। भारत समेत कितने ही देशों ने महामारी के बड़े संकट का सामना किया। दुनिया के बड़े देशों के लिए योग दिवस उनका सांस्कृतिक पर्व नहीं है, फिर भी वे सब इसका अनुसरण कर रहे हैं। इस मुश्किल समय में योग के प्रति लोगों को लगाव बढ़ाना है, साथ ही योग करना है, क्योंकि योग ही हमारे लिए सुरक्षा कवच है। देश की राजधानी दिल्ली में आज से पाबंदियों में और ज्यादा छूट मिल रही है। कोरोना के नए मामलों में लगातार कमी के बीच आज से पचास फीसदी बैठने की क्षमता से शहर में रेस्टोरेंट और बार खोलने जा रहे हैं। अनलॉक के चौथे चरण के तहत सार्वजनिक पार्कों, गार्डन को भी फिर से खोलने की अनुमति है। इसके साथ ही दिल्ली सरकार ने सुनिश्चित करने के लिए कहा है कि जो लोग इन स्थानों पर जाते हैं वे कोविड नियमों पर सख्ती से पालन करें, मास्क पहने और सामाजिक दूरी बनाए रखें। राजधानी में अब रेस्टोरेंट सुबह आठ बजे से लेकर दस बजे तक खुलेंगे, जबकि अभी सुबह दस बजे से लेकर रात आठ बजे तक खोलने की इजाजत थी। बार खोलने की समय सीमा दोपहर बारह बजे से रात दस बजे तक तय की गई है। यह आदेश अट्ठाईस जून सुबह पाँच बजे तक लागू है। दिल्ली मेट्रो अपने प्रोजेक्ट साइट पर मजदूरों के लिए कई और वैक्सीनेशन सेंटर बनाएगा ताकि मजदूरों को नजदीक में ही वैक्सीन मिल सके। रविवार को मेट्रो के अधिकारी ने बताया कि मेट्रो कंस्ट्रक्शन साइट पर काम कर रहे मजदूरों के लिए और अधिक वैक्सीनेशन केंद्र बनाए जाएंगे। इससे पहले से ही डीएमआरसी अपने विभिन्न मेट्रो कंस्ट्रक्शन वाले साइटों पर वैक्सीन के प्रति लोगों को जागरूक करने में लगा हुआ है। मजदूरों को वैक्सीन के फायदे से जागरूक किया जा रहा है। डीएमआरसी ने अपने बयान में कहा है कि कई कंस्ट्रक्शन साइट पर पहले से ही वैक्सीनेशन सेंटर मौजूद है, जहां मजदूरों को विशेष तौर पर वैक्सीन लगाई जा रही है। अब इन सेंटरों की संख्या में वृद्धि की जाएगी ताकि ज्यादा से ज्यादा वर्कर्स को जल्द वैक्सीन लग सके। दिल्ली मेट्रो ने एक बयान में कहा है कि कोविड महामारी की दूसरी लहर में कई बाधाएं सामने आई हैं। इसके बावजूद दिल्ली मेट्रो ने फेज फाइव कॉरिडोर का निर्माण कार्य लगातार जारी रखा है। इसके साथ ही कई महत्वपूर्ण कार्यों को पूरा करके एक मिसाल कायम की है।
कोरोना वायरस की दूसरी लहर में मामले कम होने के बाद तमाम राज्य अपने यहाँ की गतिविधियों को अनलॉक करने की प्रक्रिया में है। ज्यादातर राज्यों में विभिन्न राज्यों की गतिविधियों में छूट देनी शुरू हो गई है। uttarpradesh में दो महीनों के कोरोना के कहर के बाद रेस्टोरेंट फिर से खुलने जा रहे हैं। इसके अलावा जम्मू कश्मीर ने भी नई गाइडलाइंस जारी करते हुए आठ जिलों में वीकेंड लॉकडाउन को खत्म करने का ऐलान किया है। अप्रैल मई महीने में कोरोना की दूसरी लहर ने काफी कहर बरपाया था, जिसमें बड़ी संख्या में लोगों की जान चली गई थी। कोरोना के दैनिक मामलों को देखते हुए राज्य सरकारों को लॉकडाउन जैसी पाबंदियां लागू करनी पड़ी थी, जिसे अब धीरे धीरे करके हटाया जा रहा है। आज इस कई राज्यों में अनलॉक के प्रोसेस को आगे बढ़ाया जा रहा है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में काइल जेमिसन ने कातिलाना गेंदबाजी की है। जेमिसन ने पहली पारी में पांच विकेट चटकाकर भारतीय बैटिंग क्रम को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया। जेमिसन ने इस दौरान ऋषभ पंत को आउट करते हुए ही आठ दशक पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है। जेमिसन अब शुरुआती आठ टेस्ट मैच में न्यूजीलैंड की ओर से सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं। उन्होंने इस मामले में जैकी कॉवी को पीछे छोड़ दिया है, जिन्होंने उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ उनचास के दौरान अपनी शुरुआती आठ टेस्ट मैच में इकतालीस विकेट झटके थे। तीसरे दिन खराब मौसम के कारण आधे घंटे की देरी से खेल शुरू हुआ। भारतीय पारी के अड़सठवें ओवर में जेमिसन की अंदर आती हुई गेंद विराट कोहली के पैर से टकराई और अंपायर की उंगली उठ गई। कोहली ने डीआरएस लिया, लेकिन वो भी बेकार चला गया। रिप्ले में साफ देखा जा रहा था कि गेंद लेग स्टंप से टकरा रही है। good morning india की खबरों में इतना ही। आप बने रहिए NEWS World India के साथ।